Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी गाजर, सेंगरी, मटर और आलू की टेस्टी सब्ज़ी। तो बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है ये। तो ये देखिए मैंने सेंगरी ले ली है, काट ली, काट लिया उसको धोकर, गाजर काट ली हैं दो और तीन आलू काट लिए हैं बड़े साइज़ के और थोड़ी सी मटर ली है, टमाटर है और अदरक, हरी मिर्च है। इन सब चीज़ों को अच्छे से धो के वॉश करके मैंने काट लिया है और इनको गाजर, आलू और सेंगरी और मटर इन सबको अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो मिक्स वेज की तरह बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती रहती है। मैं सेंगरियाँ विंटर्स में ही आती हैं और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है इसकी और अच्छी भी लगती है। सर्दियों में बनाना चाहिए। तो ये देखिए इसमें मैंने सरसों का तेल ले लिया है कुकर में, एक बड़ा चम्मच और इसमें डाल दिया है जीरा आधा चम्मच, हींग डाल दी है और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक डाल दिया है। तो इनको अच्छे से हम फ्राई करेंगे अदरक और हरी मिर्च को। अगर आप प्याज लहसुन खाते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, बट बिना प्याज लहसुन के भी ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होती है। तो मैं बिना प्याज लहसुन के बना रही हूँ इस सब्ज़ी को। बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बेसिक मसालों के साथ बनाएँगे और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी ये सब्ज़ी। तो ये देखिए अदरक और हरी मिर्च को अच्छे से फ्राई कर लिया है। उसके बाद हमने डाल दिया एक बड़े साइज़ का टमाटर, इसमें काट के डाल दिया है। तो टमाटर को भी अच्छे से पकने देंगे। इसके बाद हमने डाल दिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर। तो अभी मैं थोड़े कम मसाले डाल रही हूँ क्योंकि इसके बाद बनने के बाद में हम थोड़े से मसाले और डाल देंगे और अब इसके बाद में हम सब्ज़ी डाल देंगे। बाद में थोड़े मसाले डालने का रीज़न ये मैं आपको बाद में बताऊंगी क्योंकि मैंने अभी कम क्वांटिटी में डाले हैं मसाले और बाद में डालेंगे थोड़े से। अब देखिए सब्ज़ी को अच्छे से मिक्स करेंगे दो से तीन मिनट तक मसालों के साथ और ऑयल के साथ एक से दो मिनट तक अच्छे से इसको अच्छे से चलाएंगे। इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें नमक। तो नमक डाल लिया है इसके बाद टेस्ट अकॉर्डिंग और इसको फिर से एक से दो मिनट हम चलाएंगे। और ज़्यादा मसाला का यूज़ नहीं कर रहे हैं, इससे कि सब्जियों का ओरिजिनल फ्लेवर आएगा, हमारी सब्ज़ी खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। अब मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया है, इसमें दो सीटी लूँगी मैं, ज़्यादा नहीं लूँगी। दो सीटी लेने के बाद में अब इसको खोल लेते हैं। तो ये देखिए दो सीटी ली है, बहुत ज़्यादा सब्ज़ी घुटी नहीं है, तो इसको मैंने हल्का सा पानी है तो इसको मैं पानी को सुखा लूँगी। तो ये देखिए पानी को मैं सुखा लिया। उसके बाद फिर से हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा डाल रही हूँ गरम मसाला।
तो बच्चों की वजह से कमी डाल रही हूँ मैं, गरम मसाला वगैरह उन्हें पसंद नहीं है और आधा चम्मच हम अमचूर पाउडर डाल रहे हैं। तो बाद में जो हम मसाले डालते हैं उससे बहुत ही अच्छा कलर और फ्लेवर आता है सब्ज़ी में। और इस स्टार्टिंग में भी हमने थोड़े से डाले हैं, बाद में भी डाले हैं। तो आप इसी तरह से बनाइएगा। थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया है पाव भाजी मसाला। तो आप किचन किंग मसाला, पाव भाजी मसाला कुछ भी डाल सकते हैं, इससे बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। और ज़रा सा आप डाल के देखिएगा पाव भाजी मसाला इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। गर्मा गर्म पूड़ी पराठे या रोटी के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। तो सर रेसिपी अच्छी लगी हो फ्रेंड्स लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.